तो वहीं सदन में जब वो ये कहते हैं कि आसन कदमों पर है तब भी हर कोई उन्हें धैरे से सुनता है लोगसभा में कितना भी हंगामा हो लेकिन आपा नहीं खोने वाले लोगसभा स्पीकर के साथ कुछ ऐसा हुआ कि उन्हें पुलिस बुलवानी पड़ी और तो और ओम बिरला की शिकायत पर पांच लोग गिरफतार भी हो गए अब आपको पूरा वाक्या बता देते हैं लोगसभा स्पीकर ओम बिरला की सादगी से तो आप परिचित होंगे ही नहीं तो आपको बता दे कि लोगसभा स्पीकर ओम बिरला अभी भी ट्रेन में ही आम आदमी की तरह सफर करते हैं वो नई दिलिज से इंदोर जा रही इंदोर इंटर सिटी एक्स्प्रेस के एसी कोच में सफर कर रहे थे इसी दोरान उन्हें पडोस के कूपे से हंगामे की आवाज आई पता करने पर उन्हें पता चला कि साथ के कूपे में पांच लड़के शराब पी रहे हैं लोगसभा स्पीकर ओम बिर्ला को पडोस के कूपे में चल रही दारू पाठी में होने वाले हंगामे को रुखवाने के लिए पुलिस बुल्वानी पड़ी शराब पी रही युबक एक बार तो स्पीकर के पीए से भी भिढ गए रात को मथुरा जंक्शन पर जब ट्रेन पहुची तो युबकों को उतार लिया गया सभी को गिरफतार कर लिया गया है आरपीएफ ने कूपे से शराब की बोतल, नमकीन, ग्लास और कोल ब्रिंग्स बरामत की है पकड़े गए युबकों को आरपीएफ ने कोट में पेश किया आपको ओम बिरला के बारे में लोगसभा में कहे पीएम मोदी की बाते सुनाते हैं इससे पता चल जाएगा कि ओम बिरला किस तरह से जमीन से जुड़े रहे हैं और हर वक्त लोगों की मदद के लिए खड़े रहते हैं आदनिया देश्मोदय जी इस सदन के सभी सदस्यों के लिए यह अत्यंत हर्श का और गर्व का समय है आपको इस पत पर आसीन होते हुए देखने का इस सदन में पुराने सभी सदस्यों से आपसे भली भाती परिचीत है विधाय के रुप में भी राजस्तान में आपने जो सक्रिय भूमिक आदाकी है उससे भी राजनितिक जीवन से जुड़े हुए लोग परिचीत है हम सब के लिए गर्व का विशे है इस स्पीकर पत पर आज एक ऐसे व्यक्तित्व का हम अनुमोदन कर रहे हैं सर्वसम्मति से उनको स्विक्रूति दे रहे हैं जो सार्वजनिक जीवन में विद्यार्थी काल से छात्र संगठनों से जूड़ते हुए उनिवर्सिटी की छात्र गतिवीजी का नेत्रूत्व करते हुए जीवन का सर्वाधि उत्तम समय किसी भी प्रकार के ब्रेक के बिना अखन अविरत समाज जीवन की किसे ने किसी गतिवीजी से जूड़ा रहा भारतिय जनता पाटि के कारकरता के रुक में भी छात्रा अंदोलन से निकल करके युवामोर्चा के संगठन में करी 15 साल तक जीले में, राज्य में और राष्ट्री स्तर पर काम किया मुझे सालों तक संगठन का कार करने का अवसर मिला उसके करण मेरे एक साथी की रुप में भी हम दोनों को साथ में काम करने का अवसर मिला और कोटा वो धरती हैं जो एक प्रकार से आजकल सिच्छा का काशी बन गया है जिनके भी दिल दिमाग में केरियर की प्रास्मिक्ता है वो कोटा को पसंद करता है कोटा में रहेगा कोटा में पढ़ेगा और कोटा से अपनी जिन्दिगी बनाता है राजस्तान के कौने सा छोटा सा शहर आज एक प्रकार से लगू भारत बन गया है और कोटा का ये परिवर्तन जिस नेत्रुत्वतिन सामने हुआ है जिसके योगदान से हुआ है जिसके इनिसेटिव से हुआ है वो नाम है स्रिमान ओम बिरलाजी हाम तोर पर राजनीतिक जीवन में हम लोगों के एक शबी बनी रहती है कि हम चोबी से घंटे राजनीति करते हैं उठा पटक करते हैं तू-तू मेमे करते हैं कौन हारे कौन जीते इसी में लगे रहते हैं लेकिन उसके अलावा एक सच्चाई होती है जो कभी कभी उजागर नहीं होती है वर्तमान में देश ने अनुभव किया है कि राजनीतिक जीवन में जीतना अधिक माता मैं सामाजिक सेवा का प्रपोर्शन रहता है समाज में स्विक्रूति ज्यादा मिलती है हार्ड कॉर पॉल्टिक्स का जमाना करीब करीब चला जा रहा है ओम बिरलाजी वो सच्चियत है जो जन प्रतिनिती के नात्य राजनीति से जूलना बला स्वाभाविक था लेकिन उनके पूरी कारेश है लिए समाज सेवा केंद्री रही समाज जीवन के कहीं पर भी पीड़ा अगर उनको नजर आई तो पहले पहुंचने वाले वेक्तियों में से रहे मुझे बराबर याद है जब गुजरात में भेंकर भूकम पाया बहुत लंबे अर्षे तक वे कच्छ में रहे अपने इलाके के युवाद साथियों को लेकर के आए स्थानिय कोई ववस्ता का उप्योग न करते हुए अपनी ववस्ताओं को जो भी उप्लमते थी उसके आधाकुणों ने लंबे अर्षे तक सेवा का काम किया जब केदार्नाथ का हास्ता हुआ तो फिर उत्तराखंड में नजर आए वहाद उतने टोली लेकर के समाज सेवा के काम में लग दे और अपने कोटा में भी अगर किसी के पास थंड की सीजन में कंबल नहीं है तो राद भर कोटा की गलियों में निकलना जन भागीदारी से गरम कंबल वगेरे इसकरणा करना और उनको पहुचाना उन्हाने एक व्रत लिया था सारवजनीक जीवन में हम सभी सामसोदों के लिए कभी-कभी वो प्रहना देता है उनका व्रत था कि कोटा में कोई भूखा नहीं सोएगा और वे एक प्रसादम नाम की योजना चलाते थे आज भी चल रही है उस प्रसादम योजना के तहर जन भागी जारी से भूख के लोगों को ढूंद ढूंद करके उनको खाना खिलाना ये उनका रेगूलर काम बन गए उसी प्रकार से गरीब हैं दुकी हैं अगर कपड़े नहीं है पूरे तो उन्होंने परिधान योजना बनाई उस परिधान मुवमेंट के आधार पर बे जन भागी जारी से समाजी सम्वेदना से लगातार जूडए रह करके अगर किसी के पास जूते नहीं है तो जन भागीदारी से जूते इकटा करना गर्मी की सीजन में उसको जूते पहना देना अगर कोई बिमार है कही रक्तदान का काम जरूरी है कि अस्पताल मौर सेवा है देनी है एक प्रकार से उन्होंने अपनी राजनीती का केंदरविंदू जन अंदोलन से ज़्यादा जन सेवा को बनाया और ऐसा एक समयदन सिल व्यक्तित्व आज जब स्पीकर पत पर हम सब को अनुशासित भी करेंगे अनुप्रेरिट भी करेंगे और उसके द्वारा यह सदन देश को उस्तम से उस्तम दे पाएं एक कैटलिक एजन के रुपे एक पदाशिन के जिम्मेवारी के रुपे और सालों की सामाजिक सम्वेजना वाली जिन्य की जीते के निकारण मुझे भी स्वास है कि वो उस्तम तरीके से चीकों को कर पाएंगे सदन में भी हमने देखा है वो मुश्कराते हैं तो भी बड़े हलके से मुश्कराते हैं भी बोलते हैं तो भी बड़े हलके से बोलते हैं और इसलिए सदन में मुझे कभी कभी डन लगता है कि उनकी जो नम्रता है विबेख है कहीं कोई उसका दुरुत्योंग न करते लेकिन आज कल तो पहले तो ऐसा होता था कि शायद लोगसभा के स्पिकर को कठेना या ज़्यादा रहती थी राच्षभा के चैन्मेन को कम रहती थी देंगे अब उल्टा हो गया है हम जब पिछले सत्र को याद करेंगे तो हर किसे जब मुझे यह तो निकलेगा कि हमारी जो स्पिकर महोदाया थी हमेशा हसते रहना खुश-खुशाल रहना और नाटना भी है तो नाटने के बाद हस्परदा लेकिन नुर्णा ने भी उत्तम तरीके से नई परंपरा को विक्षित किया इस सदन की तरफ से प्रेजरी बैश की तरफ से शासन बे बैटे विए सब जिम्मवार मत्री परिशद के तरफ से मैं अदेश महुदे आपको विश्वाद जलाता हूँ कि आपके काम को सरल करने में हम जो भी घुमिका हमारे जिम्मे होगी उसको श्रत प्रतिशत पुरुन करने का प्रेयास करेंगे और आपका हक बना रहेगा कि इस बेंच तरफ भी अगर नियमों का उनलंगन होता है जवस्ताओं में बाधाई प्यदा की जाती हैं तो आपका पूरा हक बनेगा कि हमको भी हमारे तरफ के लोगों को भी आप उतनी ही मकमता से आगरता से कहें हम उसका स्वागत करेंगे क्योंकि सदन की गरिमा बनाना हम सब का योगदान हो रहना यावशन है और मुझे विश्वास है पहले तो तीन-चार साल तो अच्छे जाते से चुनाव के बरस में थोड़ी गड़बर होती थी लेकिन अब दब हर तीन-चार मेहने के बाद को एक चुनाव दिखता है तो लगता है कि यहीं से कुछ मेसेज देंगे तो ऐसी स्थिति में आपको भी तनाव ज्यादा रहता रहने वाला है लेकिन फिर भी अच्छी चर्चा हो उत्तम चर्चा हो सब विश्यों पर चर्चा हो मिल जुलकर के निरड़े हो उसमें आपको पूरी तरह ये सदन भी योग लगता है